हेलो गाइज, आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है रैपिड फायर फिजिक्स में। और ये क्वेश्चन आपको अधिकतम मिलेंगे जिसमें गुरुत्वाकर्षण के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक बार देखिएगा किस तरीके के प्रश्न है, ऑप्शनल है, इसके लिए थोड़ा सा स्पीड बनाइएगा ताकि वही प्रश्न है जो कि आपके प्रीवियस ईयर के पूछे गए संख्याओं के अंतर्गत है। आइए देखिए, पहला क्वेश्चन है कि यदि यदि आप कह सकते हैं निर्वात में निर्वात में अंतरिक्ष यात्री सीधे खड़े नहीं हो पाते, क्यों? कारण क्या है? कारण क्या है, क्यों नहीं खड़े हो पाते हैं? तो आप कहेंगे गुरुत्व नहीं होता है। ऑप्शन नंबर एक, गुरुत्व नहीं होता है, इसी के कारण से वो क्या है बच्चा कि आपके सीधे खड़े नहीं हो पाते निर्वात में, अंतरिक्ष में। क्लियर है? ऑप्शन आपके सामने दे रखा है, दाब अधिक लिखा है, ठीक है। आइए अगले प्रश्न पर, जैसे कि आपका नाम है रे, रैपिड फायर, तो उस तरीके से क्लास भी होना चाहिए। और हमने इसमें रिवीजन बैच के कुछ क्वेश्चन भी करवाए थे, अगर जिनको याद होगा तो वो क्वेश्चन को देखकर भी इजी आंसर कर सकते हैं। क्वेश्चन क्या है बच्चा, एक अंतरिक्ष यात्री को उसके अंतरिक्ष यान में पृथ्वी की परिक्रमा करते समय अनुभव होता है, क्या अनुभव होता है? अधिक भार का, कम भार का, सामान्य भार का या भारहीनता का? तो आपको बता दें क्या अनुभव करता है बच्चा, जब अंतरिक्ष यात्री उसके अंतरिक्ष यान में पृथ्वी की परिक्रमा करते समय वो केवल केवल भारहीनता का अनुभव करता है, यानी जी जी जो आपका गुरुत्व है वहां पर क्या होगा, जीरो हो जाएगा, खत्म। अगला क्वेश्चन देखिए, जैसे लोलक की बच्चा जो घड़ियां हैं गर्मियों में गर्मियों में क्यों मंद हो जाती हैं? आप देखते होंगे जो लोलक वाली घड़ी है, जो पेंडुलम जिसको कहते हैं, वो गर्मियों में क्यों मंद हो जाती, इसका कारण क्या है? ऑप्शन इसलिए है ताकि ये ऑप्शनल दिए गए थे, वन लाइनर में आपको पढ़ाया भी गया है क्लास में, है कि नहीं पढ़ाया गया है? गुरुत्वाकर्षण जी और कैपिटल जी के बीच में संबंध, क्या कारण है कि गर्मियों में घड़ियों का मंद हो जाना? आंसर सभी का आना चाहिए भैया, क्यों होता है? तो आप जानते हैं ग्रीष्म काल में ये जो लंबाई है, ग्रीष्म काल में लोलक की लंबाई क्या होती है बच्चा, बढ़ जाती है, ग्रेटर हो जाती है, और इकाई दोलन में लगा हुआ समय वो क्या होगा, वो भी बढ़ जाएगा, इसी कारण से वो गति क्या होगी, मंद हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा, पीसा, पीसा का झुकी मीनार, पीसा की जो झुकी हुई मीनार है क्यों नहीं गिरती? जैसे लगता है कि गिर जाएगा, अब हमारे ऊपर गिर जाएगा, लेकिन वो गिरती नहीं है, आपको आभासी प्रतिबिंब बनता है। जैसे आपने पढ़ा है प्रतिबिंब वास्तविक में उल्टा, आभासी में सीधा, तो उसी तरीके से जो पीसा की मीनार है बच्चा झुकी हुई है, लगता है कि गिर जाएगी लेकिन गिरती नहीं है, इसका कारण क्या है?
क्या है कि जो आपका गुरुत्व केंद्र में जाने वाली ऊर्ध्वाधर रेखा मीनार तल के अंदर रहती है बच्चा। क्या होता है, इसके गुरुत्व केंद्र से केंद्र में जाने वाली ऊर्ध्वाधर रेखा मीनार के क्या रहती है बच्चा, अंदर रहती है। इसी कारण से ये जो पिसा की झुकी हुई है मीनार नहीं गिरती। पूछे गए क्वेश्चन है भाई, पूछा गया क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा, नहीं तो आप चारों ऑप्शन में ढूंढते रह जाएंगे कि कौन सा सही है। अगला प्रश्न, पृथ्वी की परिक्रमा करता हुआ कोई उपग्रह जिसे लाए पृथ्वी पर ला, पर नहीं गिरता है, क्यों? इसका कारण क्या है? पृथ्वी का आकर्षण, इसके पृथ्वी के आकर्षण के अंतर्गत कारण क्या है, इसलिए पृथ्वी पर नहीं गिरता क्योंकि पृथ्वी का आकर्षण। चार ऑप्शन है बच्चा कि उसकी गति के तय, तय है बच्चा, तय तय त्वरण द्वारा प्रदान है या लाए गए त्वरण के द्वारा प्रदान है, ठीक है। क्या कारण होगा? तो आप कहेंगे जो त्वरण बल मिलता है, ऑप्शन नंबर ए, उसकी गति के लिए, जो उसके गति के लिए बच्चा, गति के लिए त्वरण प्रदान किया जाता है। गति के लिए क्या प्रदान किया जाता है? त्वरण प्रदान किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखिए, चंद्रमा पर कोई वायुमंडल नहीं है, और आपको ऐप, ऐप पर क्लासेस जो चल रही है उस पे ये, वायुमंडल पे चंद्रमा पर स्मॉल जी का मान क्या है, कैपिटल जी और स्मॉल जी के बीच में संबंध क्या है, स्मॉल जी कैसी राशि है, कैपिटल जी कैसी राशि है, पूरा 36 क्वेश्चन कराए हैं। जिन विद्यार्थियों ने नहीं देखा ना तो एक बार जरूर जाकर देखिएगा। 36 क्वेश्चन में से बच्चा आपके 10 क्वेश्चन वन लाइनर उसी में से हैं, 10 क्वेश्चन उसी में से, तो एक बार जरूर जाकर विजिट करिएगा चैनल पर। देखिए, चंद्रमा पर कोई वायुमंडल नहीं है, क्यों नहीं है भाई, क्यों नहीं है वायुमंडल, कारण क्या है? इस पर गैस के अणुओं का पलायन वेग जो है, पलायन वेग कल के क्लास में बताए थे ना, पृथ्वी पर पलायन वेग कितना होता है, चंद्रमा पर पलायन वेग कितना होता है, पृथ्वी के गुरुत्व जो गुरुत्व त्वरण है स्मॉल जी का मान और चंद्रमा के स्मॉल जी पर मान का क्या फर्क है, कितना होता है, कितना गुना होता है, सभी का विश्लेषण कल के क्लास में है। इस पर गैस के अणुओं का पलायन वेग क्या है बच्चा, वर्ग माध्य मूल से कम होता है, इस कारण से वहां पर वायुमंडल नहीं होता है। अगला प्रश्न देखिए, जब भू स्थिर उपग्रह, कौन सा जो भू स्थिर उपग्रह है जब छोड़ा जाता है तब ये गति करता है, कहां पर गति करता है बच्चा, तब ये गति कहां पर करता है बताइए? जब इनको छोड़ा जाता है तो कहां पर गति करता है? भूमध्य रेखा से, भूमध्य रेखा से कहां जाएगा? पश्चिम से पूर्व, भूमध्य रेखा से पश्चिम से पूर्व की तरफ जाता है। सीधे नोट कर लीजिए कि जब भू, भू स्थिर उपग्रह को छोड़ा जाता है तो ये गति कैसे करेगा? भूमध्य रेखा पर करेगा, पश्चिम से पूर्व की ओर करेगा, भूमध्य रेखा पर करेगा, पश्चिम से पूर्व की ओर करेगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला, चार क्वेश्चन को एक में मिलाना, चार प्रश्न को एक प्रश्न में कन्वर्ट करना ये एक नया है जिसमें आपके चारों के चारों कंसेप्ट क्लियर होंगे, क्या प्रभाव है, किसको नापा जाता है, जितने भी प्रश्न हैं सूची वन सूची टू से मिलान करना। बताइए, ऑप्शन भी आपके सामने इसी तरीके से प्रस्तुत है जो कि चारों ऑप्शन दिख रहे हैं, कौन सा सही होगा सभी विद्यार्थी बताएंगे। वस्तु का भार अधिकतम कहाँ होता है? पहली कंडीशन, पहली कंडीशन अधिकतम है बच्चा, अधिकतम वस्तु का भार अधिकतम कहाँ होता है? तो कहेंगे तीसरा पृथ्वी के सतह पर, पहला कहाँ, तीसरा पर, पहला तीसरा कहाँ है, ये मिल गया, पहला तीसरा, एक इससे तीसरा। अच्छा, दूसरा वस्तु का भार घटता है, बी कहता है वस्तु का भार घटता है, कहां पर घटता है? पृथ्वी सतह की ऊंचाई में जब वृद्धि होता है, पृथ्वी सतह की ऊंचाई में जब वृद्धि होता है बच्चा ना तो घट जाता है, यानी दूसरे का बी का दूसरा। अच्छा, वस्तु का भार बढ़ता है, किस कंडीशन में वस्तु का भार बढ़ेगा? किस कंडीशन में वस्तु का भार बढ़ेगा? जब वस्तु चंद्रमा की ओर शून्य बिंदु पर गतिमान होती है, यानी इसका चौथा, यानी बच्चा ये पहले का शून्य होता है कब? जब शून्य बिंदु पर है, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही। अगला प्रश्न, एक व्यक्ति कृत्रिम उपग्रह में भारहीनता का अनुभव करता है क्योंकि, क्योंकि पृथ्वी के कारण लगा आकर्षण बल कैसा होगा? पृथ्वी के कारण लगा आकर्षण बल अभिकेंद्रीय बल के बराबर होगा, इस वजह से वो भारहीनता का अनुभव करता है। वन लाइनर क्वेश्चन है, क्लास का क्वेश्चन है, ऑप्शन हमने दे रखा है ताकि ऑप्शन से आप आसानी से टिक करेंगे, जिसको भूला है उसको भी याद आ जाएगा। दो उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर समान पथ पर गति कर रहे हैं, तब उनके समान होने का प्रतिबंध क्या है? क्या कंडीशन है कि जब वो समान होंगे? बताएंगे भाई क्या कंडीशन है? अरे भाई उनकी चाल बराबर होनी चाहिए तब जाकर वो क्या होंगे, समान होंगे। अगले क्वेश्चन पर देखिए, यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक लुप्त हो जाए यानी गायब हो जाए, अगर पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल बच्चा अचानक गायब हो जाता है तो निम्न में से कौन सा परिमाण सही होगा? Very very important question, exam में 2023 में छपने वाला है आपका। बहुत बढ़िया है, कंसेप्ट भी है, नियम भी है, सिद्धांत भी है, क्लास का क्वेश्चन भी है, चैप्टर वाइज भी है। बताइए कौन सा कंडीशन होगा कि यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक गायब हो जाए यानी लुप्त हो जाए तो निम्न में से कौन सा परिमाण सही होगा? वस्तु का भार शून्य हो जाएगा परंतु द्रव्यमान वही रहेगा, या वस्तु का द्रव्यमान शून्य हो जाएगा भार वही रहेगा, या वस्तु का भार द्रव्यमान दोनों शून्य हो जाएंगे, या वस्तु का द्रव्यमान बढ़ जाएगा। बच्चा कंडीशन नंबर वन जो है एकदम सही है। क्या कंडीशन नंबर वन है कि वस्तु का भार तो जीरो हो जाएगा लेकिन द्रव्यमान क्या रहेगा बच्चा, अपरिवर्तित रहेगा, वही रहेगा। बिल्कुल सही। अगला प्रश्न और लास्ट रहेगा, किसी लिफ्ट में बच्चा, लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक प्रतीत होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जब चैप्टर आपको पता होगा भारहीनता वाला, भारहीनता का लिफ्ट से व्यक्ति जब ऊपर जाता है, लिफ्ट से, लिफ्ट से ऊपर जाने पर त्वरण, ऊपर जाने पर त्वरण, ऊपर जाने पर त्वरण, है ना, नीचे आने पर त्वरण का प्रभाव, जाने पर त्वरण का प्रभाव, नीचे आने पर प्रभाव, बीच में जो आपका लिफ्ट रुक जाता है तब क्या कंडीशन अप्लाई होता है, उससे है ये। किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक प्रतीत होता है, वो कंडीशन कौन सा है जिसमें उसको लगेगा कि भार हमारा सबसे अधिक है। एकदम ये लास्ट क्वेश्चन है। हाँ, तो कब होता है बच्चा, जब वो ऊपर जाता है ना, जब लिफ्ट से क्या करेगा, ऊपर की ओर जाता है, तब उसको डर लगता है अरे अब गिर जाएँगे। तो ये वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। ये था बच्चा, ये लास्ट क्वेश्चन था। और ये सभी प्रश्न आप एक बार पढ़ लीजिएगा, चैप्टर देख लीजिएगा, चैप्टर वाइज था और क्लियर है, पूरे प्रश्न आपके कंप्लीट हुए। अगर गुरुत्वाकर्षण लुप्त हो जाता है यानी गायब हो जाता है तब का, अगर लिफ्ट में बैठा हुआ व्यक्ति है कब अधिक महसूस करेगा, कब कम महसूस करेगा, कब पता ही नहीं चलेगा, ये तीनों कंडीशन अप्लाई करता है आपके लिफ्ट वाले चैप्टर से, भारहीनता से। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।